जनतंत्र के लिए और जनतंत्र को बचाने के लिए ये सुप्रिंग कोर्ट का फैसला बहुत एहम है इंडिया गठबंदन की ये बहुत बड़ी जीत है पहली जीत है, बहुत बड़ी जीत है और बहुत बड़े माइने रखती है एक तरह से उन लोगों से छीन के लाएं हम लोग ये जीत उन लोगों ने तो चोरी कर लिया था ये चुनाव उन लोगों ने तो वोट चोरी कर लिये थे लेकिन हमने हार नहीं मानी हम आखरी समय तक लड़ते रहे संगर्श करते रहे और अंत में हमारी जीत हुई तो ये पूरे देश के लिए इंडिया गठवनन के लिए बहुत बडी जीत है और बहुत बड़ा संकेत देती है देश को जो लोग कहते हैं कि बीजेपी को हराया निया जा सकता है, एकता से हराया जा सकता है, अच्छी प्लाइनिंग और स्ट्रे चंडिगड के लोगों को बधाई देता हूं जिनको चंडिगड के लोगों की एक तरह से जीत हुई चंडिगड के लोगों ने तो नतीजह यही दिया था कि बही इंडिया गडबंदन का candidate mayor बनना चाहे लेकिन उन्हें चोरी कर लिया चुनाव तो एक तरह से जमता की हार हो ग कॉंग्रेस के, आम अदमी पार्टी के, अकाली दल के, 35 कांसलर और एक मेंबर अफ पारलियमेंट, 36 वोट थे, उन 36 वोट की काउंटिंग में, बीजेपी वालों ने 8 वोट चोरी कर लिये, 25 परसेंट वोट चोरी कर लिये, 36 के अंदर, सोचो, अभी कुछ दिन के बाद देश का बड़ा चुनाव होने वाला है, उसमें 90 करोड वोट हैं, अगर ये 36 वोट में से 25 परसेंट वोट चोरी कर सकते हैं, 90 करोड वोटों में ये कितने वोटों की चोरी करेंगे, सोच के भी रूप काप उठती है, रौंटे खड़े हो जाते हैं सुनते तो थे की बीजेपी वाले गड़बड करते हैं, सुनते तो थे की बीजेपी वाले बड़माशी करते हैं, वोटों की चोरी करते हैं, पर कभी कभी मन करते हैं, सबूत नहीं था, निकल के नहीं आता था, आज कैमरे के सामने सबूत आ गए, रंगे हाथों पकड़े हैं बीजेपी वाले कि ये तो कहते है ना जब पाप का घड़ा भर जाता है तो फिर उपर वाला अपनी जाड़ों चलाता है गीता में भी लिखा है जब यदा यदा ही धर्मस से गलानिर भवती भारता इसमें ऐसा नहीं कि कोई भगवान वो लेते हैं अवतार लेते हैं भग है सारा इनका को कर्म पकड़ा गया तो दिल्ली के मुखे मांद वी अर्विंद के जिवाल का आप उनकी प्रेस कॉंफरेंस आप सुन रहे थे चैंडिगाड के लोगों की जीत हुई है आई एंडिया ये के लिए बड़ी जीत है सर्बच दालत के फैसले पर उनकी कॉंफरे सेकता से बीज़पी को हराया जा सकता है ये उन्होंने कहा गलत तरीके से वोट अवैद किये गये थे